Hello friends, this is Nitika and welcome to NST classes. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Kohlberg's theory of moral development. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अपने विचार कमेंट करके बताएं और यह भी बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे morality, moral reasoning, moral dilemma, Heinz dilemma, stages of moral development by Kohlberg और क्रिटिसिज्म। What is morality? सबसे पहले हम ये समझेंगे कि मोरालिटी है क्या। कोलबर्ग की थ्योरी को समझने के लिए मोरालिटी क्या होती है ये समझना बहुत ज़रूरी है। मोरालिटी यानी नैतिकता। नैतिकता पर्सनल बिलीफ्स यानी व्यक्तिगत विश्वास और वैल्यूज़ यानी मूल्यों से संचालित होती है। सिक्के के दो पहलू होते हैं, सही या गलत, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव, राइट या फिर रॉन्ग। हमारे द्वारा सही गलत की पहचान करना ही मोरालिटी है। उदाहरण के लिए, जैसे क्लास में कोई बच्चा होमवर्क करके नहीं आता और क्लास में आकर अपने दोस्त की कॉपी से देखकर होमवर्क कर लेता है, तो जब उससे टीचर पूछती है कि क्या तुम ये काम घर से करके लाए हो, तो बच्चा असमंजस में पड़ जाएगा कि क्या बोलूं, हाँ या ना। वह अपने मन में सही और गलत की पहचान करेगा, या ये कह सकते हैं कि सही और गलत के बीच डिफरेंस बिटवीन करेगा। वह सोचेगा कि झूठ बोलूं या सच। उसके दिमाग में एक मंथन चलेगा कि क्या सही है और क्या गलत है, और जब वो डिसाइड कर लेगा कि उसके लिए क्या सही है और क्या गलत है, यही उसकी मोरालिटी की पहचान कराएगा। What is moral reasoning? Moral reasoning यानी नैतिक तर्क। अब मोरालिटी की वजह से हमें सही गलत की पहचान तो हो गई, लेकिन सही गलत की पहचान होने के बाद हम जो लॉजिक लगाते हैं ये डिसाइड करने के लिए कि हमें किस रास्ते पर चलना है, सही रास्ते पर या गलत रास्ते पर, वो है मोरल रीजनिंग। उदाहरण के लिए, जैसे कोई व्यक्ति अपनी इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए ऑफिस जा रहा है, लेकिन जल्दबाजी की वजह से सड़क पर किसी व्यक्ति को अपनी गाड़ी से टक्कर मार देता है। उस व्यक्ति को चोट लग जाती है, यानी वह व्यक्ति जख्मी हो जाता है। तो वह इंसान कुछ देर रुककर सोचेगा, लॉजिक लगाएगा कि मैं अपनी इम्पोर्टेंट मीटिंग में जाऊं या फिर उस व्यक्ति को डॉक्टर के पास लेकर जाऊं जिसको मेरी लापरवाही की वजह से चोट लगी है। क्या सही है क्या गलत, इसको पहचान कर और लॉजिक लगाकर वह जो भी डिसीजन लेगा वही है मोरल रीजनिंग।
What is moral dilemma? Moral dilemma यानी नैतिक दुविधा। व्यक्ति के दिमाग में एक पॉजिटिव सोच हावी हो जाती है और एक नेगेटिव सोच हावी हो जाती है, जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं। अच्छी सोच व्यक्ति को अच्छे कार्य करने के लिए प्रेरित करती है, लेकिन नेगेटिव सोच उसे अच्छे मार्ग से हटाकर विपरीत कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। और इस कश्मकश में इंसान दुविधा में पड़ जाता है कि क्या करूँ क्या ना करूँ। यह उसके लिए एक अजीब परिस्थिति बन जाती है। मोरल डिलेमा का एक और एग्जाम्पल लें तो आपने अक्सर फिल्मों या टीवी सीरियल में देखा होगा कि यदि कोई गाड़ी किसी गाड़ी का पीछा कर रही है तो यदि रास्ते में दो मोड़ आ जाते हैं और गाड़ी किसी मोड़ पर आगे निकल जाती है तो जो गाड़ी उस गाड़ी का पीछा कर रही होती है उस गाड़ी में बैठे लोग दुविधा में पड़ जाते हैं कौन से मोड़ पर जाएं, वो गाड़ी किस मोड़ पर गई होगी। कोलबर्ग पैदा हुए थे 1927 में। वह एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। वह अपनी मोरल डेवलपमेंट के स्टेजेस की थ्योरी की वजह से जाने जाते हैं। उन्होंने अनेक मोरल डिलेमास के बारे में बात की। लॉरेंस कोलबर्ग पियाजे की थ्योरी को सपोर्ट करते थे। कोलबर्ग का काम पियाजे के मोरल डेवलपमेंट से काफ़ी इंस्पायर्ड है। कोलबर्ग ने जीन पियाजे के काम को संशोधित करने और विस्तारित करने के लिए एक सिद्धांत बनाया जिसने नैतिक तर्क के विकास को समझाया। Kohlberg theory proposes that people move through the periods of moral development in a fixed order. Kohlberg के सिद्धांत का प्रस्ताव है कि लोग एक निश्चित क्रम में नैतिक विकास की अवधि से गुजरते हैं। Kohlberg based his theory upon research and interviews with groups of young children. A series of moral dilemmas were presented to children who were then interviewed to determine the reasoning behind their judgments of each scenario. Kohlberg ने अपने सिद्धांत को छोटे बच्चों के समूहों के साथ रिसर्च और इंटरव्यू पर आधारित किया। बच्चों के लिए नैतिक दुविधाओं की एक श्रृंखला प्रस्तुत की गई थी, जिनका तब प्रत्येक परिदृश्य के निर्णयों के पीछे तर्क का निर्धारण करने के लिए इंटरव्यू लिया गया था। The following is one example of the dilemmas Kohlberg presented. Kohlberg ने बहुत सारे मोरल डिलेमास के बारे में बात की है, उसमें से एग्जाम्पल के तौर पर एक नीचे दिया गया है। हाइंस डिलेमा। यूरोप में एक महिला को एक विशेष प्रकार का कैंसर था। उस कैंसर की वजह से उसकी मृत्यु हो सकती थी। डॉक्टर्स ने सोचा कि एक दवा है जो महिला को बचा सकती है। इस दवा का हाल ही में आविष्कार किया गया है और यह एक फार्मा स्टोर पर उपलब्ध है।
जब हाइंस दवा खरीदने गया तो केमिस्ट ने इस दवा की कीमत $2000 डॉलर बताई, जबकि उस दवा की एक्चुअल कॉस्ट सिर्फ $200 डॉलर थी। हाइंस उन सभी के पास उधार लेने के लिए गया जिन्हें भी वो जानता था, लेकिन फिर भी वह सिर्फ $1000 डॉलर ही जमा कर पाया, जो उस दवाई की कीमत से आधी रकम थी। उसने केमिस्ट को बताया कि उसकी पत्नी मर रही है। उसने केमिस्ट से कहा कि प्लीज़ या तो आप इस दवा को मुझे चीप प्राइस पर दे दो या फिर आप मुझे ये दवा अभी दे दो, बाकी बचे हुए पैसे मैं आपको बाद में दे दूंगा। लेकिन उस केमिस्ट ने कहा कि नहीं, मैं इस दवा को चीप प्राइस पर बिल्कुल नहीं दूंगा। हाइंस बहुत हताश हो गया। वो इस दुविधा में फंस गया कि अब क्या करूं क्या ना करूं। अब हाइंस के पास अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए दुकान से दवा चुराने के अलावा कोई और विकल्प नहीं था, इसलिए हाइंस ने उस स्टोर से दवा चुरा ली। आपको क्या लगता है, क्या हाइंस को ऐसा करना चाहिए था? कोलबर्ग ने हाइंस के इस डिलेमा को लेकर कई लोगों से क्वेश्चंस पूछे। चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे। फर्स्ट क्वेश्चन, क्या हाइंस को उस स्टोर से दवाई चुरा लेनी चाहिए थी? अगर हाँ तो क्यों चुरानी चाहिए थी और यदि नहीं तो क्यों नहीं चुरानी चाहिए थी? सेकंड क्वेश्चन, यदि हाइंस अपनी पत्नी से प्यार नहीं करता तो ये सब कुछ जो हाइंस कर रहा था वह कुछ भी बदलता? क्या हाइंस दवा नहीं चुराता? थर्ड क्वेश्चन, क्या होता यदि मरने वाला इंसान अजनबी होता? क्या इससे कोई फर्क पड़ता? फोर्थ क्वेश्चन, क्या पुलिस को केमिस्ट को हत्या के लिए गिरफ्तार करना चाहिए था यदि महिला की मृत्यु हो जाती, क्योंकि केमिस्ट ने हाइंस को दवाई दी नहीं थी? ये जो क्वेश्चंस कोलबर्ग द्वारा पूछे गए थे ये हर एज ग्रुप के लोगों से पूछे गए, बच्चों से, यंग लोगों से, मिडल एज के लोगों से और बूढ़े लोगों से भी पूछे गए। सब अलग-अलग आंसर दे रहे थे। कोई कह रहा था कि हाइंस को दवा चोरी नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि ये कानून की अवज्ञा है। कोई कह रहा था कि हाइंस दवा चुरा सकता है लेकिन कानून द्वारा दंडित किया जाना चाहिए, और कोई कह रहा था कि हाइंस दवा चुरा सकता है और किसी कानून को उसे सज़ा नहीं देनी चाहिए। यानी हर एज ग्रुप के लोगों की सोच अलग थी। कोलबर्ग के अनुसार बच्चों ने क्वेश्चन का जो आंसर दिया उससे उनकी नैतिकता और न्याय की भावना के केंद्रीय पहलुओं का पता चलता है। कोलबर्ग का सुझाव है कि इस तरह के नैतिक दुविधाओं के प्रति लोगों की प्रतिक्रिया से उनके नैतिक विकास के चरण का पता चलता है और साथ ही उनके सामान्य स्तर के संज्ञानात्मक विकास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। कोलबर्ग ने स्टेजेस दिए मोरल डेवलपमेंट के, उससे पता लग सकता है कि कोई इंसान अगर मोरल डेवलपमेंट के किसी स्टेज पर है तो वह ऐसा सोचता होगा, या फिर यदि कोई इंसान किसी विशेष तरीके से सोचता है तो वह इस स्टेज पर है।
चलिए देखते हैं Kohlberg stages of moral development. ये देखिए तीन लेवल हैं और हर एक लेवल पर दो दो स्टेजेस हैं। लेवल वन है प्री कन्वेंशनल मोरालिटी यानी पूर्व परंपरागत स्तर। इसमें दो स्टेजेस हैं, stage one, stage two. Level two है कन्वेंशनल मोरालिटी, इसमें भी दो स्टेजेस हैं, stage three, stage four. Level three है पोस्ट कन्वेंशनल मोरालिटी, इसमें भी दो स्टेजेस हैं, स्टेज फाइव, स्टेज सिक्स। चलिए लेवल्स को और इनकी स्टेजेस को डिस्कस करते हैं। Kohlberg's stages of moral development. First level है प्री कन्वेंशनल मोरालिटी, तीन से सात वर्ष की अवस्था। इस आयु में बालक अपनी आवश्यकताओं के संबंध में सोचता है। नैतिक दुविधाओं से संबंधित प्रश्न उनके लाभ या हानि पर आधारित होते हैं। नैतिक कार्य का संबंध सामाजिक एवं सांस्कृतिक रूप से क्या सही है एवं क्या गलत है, इससे संबंधित होता है। अच्छा या बुरा, सही या गलत की व्याख्या मिलने वाले दंड, पुरस्कार अथवा नियमों का समर्थन करने वाले व्यक्तियों की शारीरिक क्षमता या उसके परिणाम से मापी जाती है। इस लेवल के अंतर्गत दो चरण हैं। स्टेज वन है ऑबीडियंस एंड पनिशमेंट ओरिएंटेशन। इस स्टेज पर बच्चे पनिशमेंट से बचने के लिए रूल्स से चिपके रहते हैं। इसकी खातिर वह आज्ञा का पालन करते हैं, या ये कह सकते हैं कि बच्चों के मन में आज्ञा पालन का भाव दंड पर आधारित होता है। इस अवस्था में बच्चों में नैतिकता का ज्ञान होता है। बच्चा स्वयं को परेशानियों से बचाना चाहता है। कोलबर्ग का मानना है कि कोई बच्चा यदि स्वीकृत व्यवहार अपनाता है तो इसका कारण दंड से स्वयं को बचाना है। यह फर्स्ट स्टेज का उदाहरण है कि बच्चों को पता है कि यदि वे अपने मम्मी पापा का कहना नहीं मानेंगे तो उन्हें पनिशमेंट मिलेगी, इसलिए पनिशमेंट से बचने के लिए वह उनकी आज्ञा का पालन करेंगे। स्टेज टू है इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज या फिर पर्सनल रिवार्ड ओरिएंटेशन। इस स्टेज पर कोई बच्चा अपने स्वयं के लाभ के लिए नियमों का पालन करता है। इस अवस्था में बच्चे का व्यवहार खुलकर सामने नहीं आता है। वह अपनी रुचि को प्राथमिकता देता है। वह पुरस्कार पाने के लिए नियमों का पालन करता है। इस अवस्था को टिट फॉर टैट की अवस्था भी कहते हैं। जैसे अगर खेलते खेलते किसी बच्चे ने किसी बच्चे को धक्का दे दिया तो उस बच्चे को तब तक सुकून नहीं मिलेगा जब तक वो बच्चा उस बच्चे को धक्का ना दे दे जिसने उसे धक्का दिया, यानी जैसे को तैसा। अब इस स्टेज का एग्जाम्पल देखते हैं। किसी बच्चे के मम्मी पापा ने कहा कि अगर तुम एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाओगे तो तुम्हें गिफ्ट मिलेगा, तो बच्चा एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाने के लिए खूब मन लगाकर पढ़ाई करेगा क्योंकि उसे गिफ्ट चाहिए। My attitude will always be based on how you treat me. मतलब इस अवस्था में एक बच्चे का व्यवहार इस पर निर्भर करता है कि दूसरे उसके साथ कैसा व्यवहार कर रहे हैं।
सेकंड लेवल है कन्वेंशनल मोरालिटी, आठ से तेरह वर्ष की अवस्था। इस लेवल पर कोई बच्चा दूसरे व्यक्ति के नैतिक मानकों को अपने व्यवहार में समाहित करता है तथा उस मानक के सही एवं गलत पक्ष पर चिंतन के माध्यम से निर्णय करता है तथा उस पर अपनी सहमति बनाता है। इस स्तर पर बच्चा अपनी आवश्यकता के साथ साथ दूसरों की आवश्यकता का भी ध्यान रखता है। वह समाज के अच्छे सदस्यों के रूप में कार्य करके दूसरों को प्रसन्न करने में रुचि रखता है। इस लेवल की दो स्टेजेस हैं। थर्ड स्टेज है interpersonal relationship, good boy good girl. इस अवस्था में बच्चे में एक दूसरे का सम्मान करने की भावना होती है तथा वह दूसरों से भी सम्मान पाने की इच्छा रखते हैं और उनसे जो उम्मीद की जाती है उसे करने में रुचि दिखाते हैं। अब थर्ड स्टेज का एग्जाम्पल देखते हैं। बच्चे को पता है कि अगर मैं ए प्लस लाऊंगा तो मम्मी खुश होगी और मुझे गुड बॉय बोलेगी। फोर्थ स्टेज है maintaining the social order. People at this stage conform to society's rules and consider that right is what society defines as right. इस स्टेज पर लोग समाज के नियमों के अनुरूप होते हैं और मानते हैं कि जिस चीज़ को समाज सही मानता है वह भी उसी को सही मानते हैं। इस अवस्था में बच्चे नियम एवं व्यवस्था के प्रति जागरूक होते हैं तथा वे नियम एवं व्यवस्था के अनुपालन के प्रति जवाबदेह होते हैं। फोर्थ स्टेज का एग्जाम्पल है, जैसे सोसाइटी ने कुछ रूल्स बना रखे हैं तो बच्चे उन रूल्स को फॉलो करेंगे। जैसे यदि ट्रैफिक की रेड लाइट जब जलेगी तो गाड़ी को रुकना है और अगर ग्रीन होगी तो चलना है। सोसाइटी के बने हुए रूल्स उन्हें समझ आ जाएंगे। थर्ड लेवल है post conventional morality, thirteen plus years. Kohlberg के मतानुसार नैतिक विकास के परंपरागत स्तर पर नैतिक मूल्य या चारित्रिक मूल्य का संबंध अच्छे या बुरे कार्य के संदर्भ में निहित होता है। बच्चा बाहरी सामाजिक आशाओं को पूरा करने में रुचि लेता है। बच्चा अपने परिवार, समाज एवं राष्ट्र के महत्व को प्राथमिकता देते हुए एक स्वीकृत व्यवस्था के अंतर्गत कार्य करता है। मानव विकास की वृद्धि एवं विकास के कई आयाम होते हैं। विकास की विविध अवस्थाओं के बच्चों में कुछ खास गुण एवं विशेषताएं उभर कर सामने आती हैं। इसके अंतर्गत वयस्क वस्तुओं को निर्धारित कर कार्य करना सीख जाता है। इस लेवल के अंतर्गत भी दो स्टेजेस आती हैं। फिफ्थ स्टेज है social contract and individual rights. इस अवस्था में बच्चे वही करते हैं जो उन्हें सही लगता है तथा वे ये भी सोचते हैं कि स्थापित नियमों कानूनों में सुधार किया जा सकता है या फिर सुधार की आवश्यकता है कि नहीं। उदाहरण के लिए यदि एक व्यक्ति अपने बच्चे की जान बचाने के लिए दवा की चोरी करता है तो यहाँ ये देखा जाएगा कि जीवन बचाना यहाँ महत्वपूर्ण है।
स्टेज फाइव के एग्जाम्पल हैं। पहला एग्जाम्पल है कि लोग अगर कुछ गलत होता देखेंगे तो उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे, यानी जो बात सही है उसका साथ देंगे। और दूसरा एग्जाम्पल ये कि यदि किसी के फंडामेंटल राइट्स का हनन होता है तो वह गलत के खिलाफ लड़ने के लिए कोर्ट भी जाता है, जो सही है उसके लिए लड़ता है। या ये कहा जा सकता है कि लोग वही करते हैं जो सही है और सही का हमेशा साथ देते हैं और सही के लिए लड़ते भी हैं। सिक्स्थ स्टेज है यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स। इस अंतिम चरण में एक व्यक्ति कानूनों का पालन करता है क्योंकि वह सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांतों पर आधारित होते हैं। सिद्धांतों का उल्लंघन करने वाले कानून की अवज्ञा की जाती है। यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स ये एक्सट्रीम लेवल है, यहाँ तक 10-15 परसेंट लोग ही पहुँच पाते हैं। एग्जाम्पल देखें तो गांधी जी, मदर टेरेसा, मतलब ऐसे लोग जो ह्यूमैनिटी को सबसे ऊपर रखते हैं और अपने सिद्धांतों को आधार बनाकर ही अपने काम करते हैं। अब यदि हाइंस डिलेमा की बात करें तो फर्स्ट लेवल यानी प्री कन्वेंशनल मोरालिटी में जो बच्चा होगा वह बोलेगा कि हाइंस ने दवा चुराई, ये बिल्कुल गलत है। सेकंड लेवल यानी कन्वेंशनल मोरालिटी, इस लेवल पर जो बच्चा होगा वो कहेगा कि ठीक है, हाइंस दवा चुरा सकता है। और थर्ड लेवल यानी पोस्ट कन्वेंशनल मोरालिटी, इस लेवल पर जो व्यक्ति होगा वो कहेगा कि हाइंस के सिद्धांतों यानी प्रिंसिपल्स पर यह निर्भर करेगा कि उसे गलत काम करना है कि नहीं, उसे दवा चुरानी है कि नहीं चुरानी। A critic of Kohlberg's theory is that it emphasizes justice to the exclusion of other values and so may not adequately address the arguments of those who value other moral aspects of actions. Carol Gilligan, in her book In a Different Voice, has argued that Kohlberg's theory is excessively androcentric. Kohlberg के सिद्धांत की एक आलोचना ये है कि ये अन्य मूल्यों के बहिष्कार के लिए न्याय पर जोर देता है और इसलिए उन लोगों के तर्कों को पर्याप्त रूप से संबोधित नहीं कर सकता है जो कार्यों के अन्य नैतिक पहलुओं को महत्व देते हैं। कैरल गिलिगन ने अपनी पुस्तक इन ए डिफरेंट वॉइस में तर्क दिया है कि कोलबर्ग का सिद्धांत अत्यधिक रूप से एंड्रोसेंट्रिक है, यानी मेल सेंटर्ड या फिर फोकस्ड और centred on man. Kohlberg found that more men reached this stage of moral reasoning than women and that men tended to be heavily focused on justice. Gilligan criticized this theory, arguing that it was biased in favor of men. In her own research, Gilligan found that women placed a stronger emphasis on caring in moral decision making. Kohlberg ने पाया कि महिलाओं की तुलना में नैतिक तर्क के इस चरण में अधिक पुरुष पहुंचे और पुरुषों ने न्याय पर बहुत अधिक ध्यान केंद्रित किया। कैरल गिलिगन ने इस सिद्धांत की आलोचना की, यह तर्क देते हुए कि यह पुरुषों के पक्ष में पक्षपाती था। अपने स्वयं के शोध में कैरल गिलिगन ने पाया कि महिलाओं ने नैतिक निर्णय लेने में ध्यान देने पर अधिक जोर दिया।
और दो बातों के लिए कोलबर्ग का क्रिटिसिज्म हुआ। पहली ये कि जो कोलबर्ग की थ्योरी है ये सारे कल्चर्स में एप्लीकेबल नहीं है, और दूसरी ये कि जो सिचुएशंस रखी गई वो हाइपोथेटिकल सिचुएशंस थी, यानी कल्पना कि ऐसा हुआ तो ये होगा, वैसा हुआ तो ऐसा होगा। अब जिन लोगों से क्वेश्चंस पूछे गए थे वह अपनी इमेजिनेशन का यूज़ करके आंसर तो दे रहे थे, लेकिन यदि वो ऐसी किसी रियल सिचुएशन में फंसते तो ज़रूरी नहीं कि उस वक्त भी उनकी सोच वो ही होती जो वो उस वक्त कह रहे थे। आप ये तीनों लेवल और छः स्टेजेस को याद रखें। अगर आपको छः स्टेजेस रिवाइज करनी है तो वीडियो को पॉज करके आप ये टेबल भी पढ़ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अपने विचार कमेंट करके बताएं और यह भी बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। See you in the next video. Till then good bye. Thank you so much. Thanks for watching.